हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम जगविंदर है। चलिए इस वीडियो में हम सीखते हैं कि हम Windows 8.1 में Storage Pool या storage spaces कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो चलिए इस एक्टिविटी को परफॉर्म करने के लिए चलते हैं अपने Windows 8.1 वाले कंप्यूटर के ऊपर। देखिए मैं उस कंप्यूटर के ऊपर आ गया जिसके ऊपर Windows 8.1 इंस्टॉल्ड है। इस कंप्यूटर के ऊपर Storage Pool और storage spaces को क्रिएट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप जानना चाहते हैं कि ये Storage Pool और storage spaces क्या होते हैं तो इससे रिलेटेड वीडियो पहले से अपलोडेड है। अगर आप इसके बारे में और अधिक जानना चाहें तो स्क्रीन पर दिए हुए लिंक को क्लिक करके इससे रिलेटेड वीडियो को देख सकते हैं। इस Windows 8.1 में नया Storage Pool और स्टोरेज स्पेस बनाने के लिए मैं अपने माउस पॉइंटर को यहाँ पे लेफ्ट बॉटम कॉर्नर पे लेके जाता हूँ और यहाँ पे विंडोज या स्टार्ट बटन को राइट क्लिक करता हूँ। कॉन्टेक्स्ट मेनू में से कंट्रोल पैनल पे क्लिक करता हूँ और कंट्रोल पैनल में सिस्टम एंड सिक्योरिटी पे क्लिक करता हूँ। सिस्टम एंड सिक्योरिटी में हमारे पास एक ऑप्शन होती है storage spaces, मैं इसे क्लिक करता हूं। ऐसा करते ही हमारे सामने एक ऑप्शन अवेलेबल होगी, create a new pool and storage spaces. एक नया पूल और स्टोरेज स्पेस को क्रिएट करने के लिए मैं इस पे क्लिक करता हूं। आपसे परमिशन मांगी जा रही है, यस पे क्लिक करता हूं। ऐसा करने के बाद जितनी भी अवेलेबल डिस्क इस सिस्टम के ऊपर होगी जिन्हें की यूज करके Storage Pool क्रिएट किया जा सकता है वो आपके सामने यहाँ पे अवेलेबल होंगी। यहाँ पे मैं आपको एक और बात बता दूं कि जिन फिजिकल डिस्क को आप Storage Pool में यूज करना चाहते हैं उनके ऊपर कोई वॉल्यूम नहीं होना चाहिए। अगर उनके ऊपर वॉल्यूम है तो वॉल्यूम में रखे हुए डेटा का आप बैकअप ले लें और उसके बाद उन वॉल्यूम्स को डिलीट कर दें। यहाँ पे इस सिस्टम के ऊपर हमारे पास तीन हार्ड डिस्क हैं जिनकी कैपेसिटी 80 जीबी, 80 जीबी और 60 जीबी है। अगर आप इन तीनों डिस्क को यूज करना चाहते हैं तो ये अपने आप से सिलेक्टेड है। अगर आप इनमें से किसी डिस्क को नहीं यूज करना चाहते तो आप यहाँ से उसे डीसिलेक्ट कर सकते हैं। मैं इसे दोबारा से सिलेक्ट करता हूँ क्योंकि हम तीनों डिस्क को यूज करना चाहते हैं। इसके बाद यहाँ से क्रिएट पूल पे क्लिक करता हूँ तो हमारा Storage Pool क्रिएट करने का प्रोसेस स्टार्ट हो गया है। Storage Pool क्रिएट हो गया है। अब आपको इस Storage Pool में स्टोरेज स्पेस या वर्चुअल डिस्क क्रिएट करनी है। आपको इस स्टोरेज स्पेस या वर्चुअल डिस्क का नाम देना होगा। आप इसे कोई भी नाम दे सकते हैं, जैसे कि मैं यहाँ टाइप करता हूँ माई स्टोरेज और स्पेस। इस स्टोरेज स्पेस को आपको एक ड्राइव लेटर असाइन करना होगा। आप यहाँ से ड्रॉप डाउन लिस्ट में से अपनी पसंद का कोई भी ड्राइव लेटर चूज कर सकते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पे एफ ड्राइव लेटर को सिलेक्ट किया है।
उसके बाद इस स्टोरेज स्पेस को यूजेबल बनाने के लिए आपको इसे फॉर्मेट करना होगा, तो हम इसे NTFS से फॉर्मेट करेंगे जो कि बाय डिफॉल्ट सिलेक्टेड है। इसके बाद यहाँ पे है रिसिलियंसी, यानी कि आपके स्टोरेज स्पेस का लेआउट। इसमें से आप लेआउट टाइप को सिलेक्ट कर सकते हैं। आप अगर चाहें तो सिंपल स्टोरेज टाइप को सिलेक्ट कर सकते हैं। By default two way mirror है। इसमें कम से कम दो हार्ड डिस्क की जरूरत होती है और आपके डेटा की एग्जैक्ट इमेज या कॉपी दूसरी डिस्क के ऊपर भी सेव होती रहती है। अगर इनमें से एक डिस्क फेल हो जाए तब भी आपका काम बिना रुकावट के चलता रहेगा, लेकिन इसे यूज करने से आपकी एक डिस्क का स्पेस आप यूज नहीं कर पाएंगे क्योंकि उसके ऊपर दूसरे डिस्क के डेटा की एग्जैक्ट कॉपी रखी जाएगी। इसी तरीके से आप थ्री वे मिरर कर सकते हैं। इसमें कम से कम पांच हार्ड डिस्क की जरूरत होती है और इस केस में अगर दो हार्ड डिस्क एक साथ फेल हो जाएं तब भी आपका सिस्टम वर्क करता रहेगा। इसके अलावा पैरिटी, जो कि एक तरह से मिलता जुलता है रेड 5 के साथ, इसमें कम से कम तीन हार्ड डिस्क की जरूरत होती है और पैरिटी जो कि एक कैलकुलेटेड वैल्यू होती है वो तीनों डिस्क पे सेव होती है। ये सभी कॉन्सेप्ट्स रेड लेवल से मिलते जुलते हैं। अगर आप इनके बारे में अधिक जानकारी चाहते हैं तो आप स्क्रीन पर दिए हुए लिंक को क्लिक करके रेड लेवल से रिलेटेड वीडियो को देख सकते हैं। मैं यहाँ से लेआउट टाइप में सिंपल को सिलेक्ट करता हूँ तो देखिए यहाँ पे आपके पास मैक्सिमम साइज अवेलेबल हो गया है, लेकिन इस केस में अगर एक भी डिस्क फेल हो जाए तो आपका डेटा का लॉस होगा। तो आप अपनी जरूरत के अनुसार यहाँ पे लेआउट टाइप या रिसिलियंसी टाइप सिलेक्ट कीजिए। अगर आप एक से ज्यादा स्टोरेज स्पेस बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे अपनी जरूरत के अनुसार साइज भी चेंज कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पे 180 GB टाइप करता हूँ तो जो स्पेस बचेगा उसे यूज करके आप एक और स्टोरेज स्पेस भी क्रिएट कर सकते हैं। स्टोरेज स्पेस को क्रिएट करने के लिए यहाँ से क्रिएट स्टोरेज स्पेस पे क्लिक करते हैं तो देखिए स्टोरेज स्पेस हमारा फॉर्मेट हो रहा है और एक नया ड्राइव लेटर F उसे असाइन हो गया है। यहाँ पे देखिए आपके पास कुछ स्पेस बचता है जिसे यूज करके आप एक नया स्टोरेज स्पेस इस लिंक को क्लिक करके बना सकते हैं। मैं यहाँ से कैंसिल पे क्लिक करता हूँ। इसके बाद अगर आप फ्यूचर में चाहें तो यहाँ पे इस Storage Pool में नई ड्राइव्स को ऐड कर सकते हैं। यहाँ से पूल का नाम चेंज कर सकते हैं या इस स्टोरेज स्पेस को भी आप चेंज कर सकते हैं। अब मैं यहाँ से फाइल एक्सप्लोरर पे क्लिक करता हूँ तो देखिए यहाँ पे माई स्टोरेज स्पेस जिसका कि ड्राइव लेटर F है आपको दिखाई दे रहा है और अप्रोक्सीमेट साइज इसका 179 GB है और अब आप इसे किसी दूसरे वॉल्यूम की तरह आसानी से यूज कर सकते हैं। क्वेश्चन टाइम, चलिए आप मुझे एक क्वेश्चन का आंसर दीजिए। आप मुझे बताइए कि इस वीडियो में हमने Storage Pool को क्रिएट करने के लिए कंट्रोल पैनल में से सिस्टम एंड सिक्योरिटी को क्लिक करने के बाद किस ऑप्शन को सिलेक्ट किया था। आपकी ऑप्शंस हैं A storage pool, B storage spaces या फिर C storage pool and spaces. आप इस क्वेश्चन का आंसर नीचे कमेंट्स में जरूर टाइप करें। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो आप लाइक बटन को प्रेस करना ना भूलें। नए और लेटेस्ट वीडियोस की इंफॉर्मेशन अपने मेल बॉक्स में पाने के लिए चैनल पे सब्सक्राइब करें।
तो इस वीडियो में हमने सीखा कि हम Windows 8.1 में एक नया Storage Pool कैसे क्रिएट कर सकते हैं और उसमें storage spaces को कैसे क्रिएट कर सकते हैं। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.